हेलो सब देख रहे हैं Fk guru channel. दोस्तों मैं आज बात करने वाला हूँ, बहुत से लोग का कमेंट आता है कि सर 4000 में देसी बकरी कहाँ मिलेगी, क्योंकि ऑलरेडी मैं पहले एक वीडियो में बनाया हुआ था कि 4000 में आपको देसी बकरी जो है बिहार की जो है मिल जाएगा दोस्तों। और बहुत से लोग का कमेंट आता है, बहुत से लोग एक्सेप्ट ही कर रहे हैं, बहुत से लोग नाइस भी बोले हुए हैं। आप जाकर वीडियो देख सकते हैं, इसमें आपको है 10 बकरी को कैसे कितना खर्च और कितना मुनाफा होगा, उस वीडियो को आप जाकर देख सकते हैं। लिंक में मैं डिस्क्रिप्शन में कोशिश करूँगा दे दूँगा और आई बटन पे भी आपको आ जाएगा, तो आप जाकर उसको वीडियो को देख लीजिएगा दोस्तों। 4000 में देसी बकरी कैसे मिलेगा दोस्तों। हम जब फार्म किए थे दोस्तों तो वहाँ पे हम 2000 से लेकर 2500 3000 तक देसी बकरी को जो खरीद के लेकर आए और वो 2-3 बच्चा एक बार में वो दे रही थी दोस्तों। मगर जो लोग हाँ जो लोग कमेंट कर रहे हैं कि कैसे आएगा 4000 में 3000 में, दोस्तों अगर आप बिहार जा रहे हैं और वहाँ की देसी नस्ल जो ब्लैक बंगाल की क्रॉस नस्ल है, आप अगर उसको आप खरीद रहे हैं तो आपको 2500 3000 में आपको बच्चा देने वाली बकरी मिल जाएगी दोस्तों। थोड़ा सा आपको जो है देहात यानी लोकल गांव एरिया में आपको घूमना पड़ेगा, उसके बाद आपको मिल जाएगा दोस्तों। हाँ उसमें भी एक साइज होता है दोस्तों, जो बहुत बड़ी साइज है, यानी कोई मान लीजिए किसी बड़ी नस्ल की बकरा से क्रॉस की हुई बकरी है तो उससे क्या होगा दोस्तों, उस थोड़ा सा रेट महंगा जाएगा। मगर हाँ नॉर्मल जो है दोस्तों 3000 से 4000 के अंदर आपको बकरी जो है मिल जाती है दोस्तों। क्यों हमने कई बार कितनी बार हमने उसको ख़रीदा है, कितनी बार बेचा है दोस्तों। बस हमारे एरिया में थोड़ा बारिश का पानी आ गया था, इस कारण से हमारा फार्म जो है बंद करना पड़ा दोस्तों। तो दोस्तों फार्म क्या है कि 4000 में आपको नहीं मिलता है तो हम बोले आप बिहार जाइए, बिहार के आप सिवान, छपरा, गोपालगंज एरिया में जाइए और वहाँ पे आप खोजिए, और आपको नहीं मिले तो फिर आप हमसे बोलिए। अब आप लोग जो लोग नहीं, सभी लोग नहीं, कुछ लोग जो कमेंट करते हैं कि कहीं नहीं मिलेगा, आप हमको चूतिया बना रहे हैं, बुर्बक बना रहे हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। आप पहले जाओ, उसके बाद सिर्फ मोबाइल पे देख के आप देख रहे हो कि सुना सिरोही इतनी मिलती है, बारबरी इतनी मिलती, वो चीज़ को आप देखकर आप कमेंट करते हो। जब आप लोकल एरिया में जाओगे या फिर बकरी पाले होगे तो आपको पता चलेगा कि कितने में मिलती है। और मेरे को ये भी मालूम है दोस्तों, वो लोग कमेंट करते हैं जो कि बकरी पालन नहीं करना है और बकरी को खरीदे हैं दोस्तों, वही लोग कमेंट करते हैं। आज भी बिहार में आपको 7000, 8000, 10000 में एक साल का बकरा जो है आपको मिल जाता है दोस्तों। वहीं बारबरी और दूसरी नस्ल के बकरा लेने के लिए आपको 15000 से 20000 रुपया खर्च करना पड़ेगा एक साल का लेने के लिए दोस्तों।
कभी भी आप अगर बकरा बेचना है तो आप कोशिश कीजिए कुर्बानी के समय में रेडी करके आप उसको बेचिए दोस्तों। अगर आपके पास पैसा नहीं है, बकरी नहीं पालना चाहते थे, अभी का मौसम जो है दोस्तों, यानी जनवरी ख़त्म होते ही आप क्या कीजिए कि आप बकरा जो है चालीस पचास बकरा जो है आप लोकल एरिया से खरीद लीजिए, दवा ववा देकर, दाना देकर, चढ़ा उड़ा कर उसको आप बकरीद में, यानी बकरीद आपको लगभग जून तक पड़ेगा, जून के हिसाब में आप उसको निकाल दीजिए दोस्तों वहाँ पे, तो आप ये कर सकते हैं। ये मेरे को छोटा सा बताना था वीडियो में। अगर आपको कोई भी इशू हो आप कमेंट करके बताइए। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और एक चीज़ और मैं बोलूँगा, कुछ लोग कमेंट करते हैं, ऐसे में सभी लोग नहीं करते हैं, बहुत समझदार लोग भी हैं। चलिए।